अज की ताजा ख़बर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए धग धग गरल मादुरी दिक्षित किये फैंस की संख्या गिनना काफी मुश्किल है इस से पता चलता है कि वे लोगों में कितनी पपुलर हैं इतने सालों के बाद भी मादुरी के सामने कोई भी हीरोईन और हीरोटीक नहीं सकता बता दें कि मादुरी दिक्षित के माता पिता नहीं चाहते थे कि मादुरी फिल्मों में ना आएं काफी मशक्कत के बाद माधुरी के मातापिता को सुरेश वाड़कर के रूप में लड़का मिल गया। सुरेश वाड़कर उस वक्त के उभरते हुए सिंगर थे। माधुरी के मातापिता ने रिष्टा सुरेश वाड़कर के घर भिजवाया लेकिन सुरेश ने वो रिष्टा करने से मना कर दिया सुरेश वाड कर ने यह कहकर माधुरी से शादी करने से इंकार कर दिया कि लड़की बेहद दुबली पतली है इस रिष्टे के तूटने से माधुरी के मातापिता बेहद दुखी हुए